बारत माता की मन पर बिराजमान संसद में मेरे साथी और उत्तरप्रदेश भारतिये जनता पार्टी के अध्यक्ष युवा नेता त्रिमान केशो प्रसाज जी मौरिय हम सब के मारदर्शक भारतिये जनता पार्टी के वरिष्ट नेता आदर्णिये डॉक्तर मुर्लिमन और जोशी जी केंद्र में मंत्री परिषत के मेरे साथी साध्वी निरंजन जोटी जी संसद में मेरे साथी स्री ओम जी स्री देवेंद्रसी जी केंद्र में मंत्री परिषत के मेरे साथी सिमान राजी प्रताप रूडी जी विदाय केमं महा सचीव सी सलील विष्णोई जी प्रदेव सचीव सिमान स्वतंत्र देव पतेल जी सिमान विजय बादूर पाठक जी मानवेंद्रसी जी कौसलेंद्रसी पतेल बाबुराम निशात सिमदी कृष्णा पासवान जी प्रकाश शर्मा जी सुरेंद्र मैथानी जी अरून पाठक जी राहुल अगनिहोत्री जी सत्यदेव पचोरी जी स्रीमती अनिता गुपता जी सी रगुनंदर भदोरिया जी रामशरन कटियार जी सतीस महाना जी सिमान हर्दवार दुबे जी और विशाल संग्या में पदारे हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों पिछले कुछ दिनों में मुझे उत्तर पदेश में जहां जहां जाने का सवभाग मिला है मैं देख रहा हूँ उत्तर पदेश में परिवर्तन की लहर नहीं परिवर्तन की आंधी चल पड़ी है ऐसा लग रहा है कि आने वाले चुनाव में उत्तर पदेश का हर नागरीक परिवर्तन का संकल्प पुर्ण करने के लिए जी जान से जुट गया है भाईयो बहनो आपके बीच आने से पहले मुझे भारत सरकार के कारकम में सरीक होना था यही पर पास में ही उस कारकम का समारो था अनेक प्रकार की नई योजनाएं खास करके उत्तरप देश के नवजवानों के लिए देश के नवजवान जिसके पास उर्जा है ऐसे उर्जावान नवजवानों के हात में अगर हुनर आ जाए तो मेरा देश का उर्जवान नवजवान पूरे भारत को नई उर्जा दे सकता है नई गती दे सकता है विकास की नई उडान दे सकता है और इसलिए आज यहाँ पर स्कील डेवलप्मेंट के अनेक योजनाओं का आरंब किया है पूरे देश में भी अनेक कायरकमों को आज लॉंज किया गया देश और दुनिया में आने वाले दिनों में जिनके पास युवा धन है युवा शक्ती है वे विश्व में अपनी तांकत दिखा सकता है अपना अस्तीत्व दुनिया के लिए उपकारक सिद्ध कर सकता है भारत आज सवभाग्य साली है कि भारत के पास 35 से कम आयू की संख्या 65 प्रतीशत से जादा है जो देश नवजवान हो जेश देश के पास उरजावान युवा हो वह देश दुनिया के सामने अपनी तांकत का परीचे करवा सकता है लेकिन वो तब संबव होता है जब उसके हाथ में हुनर हो काम का आउसर हो देश में गती हो विकास की उड़ान हो तो भायो बहनो भारत में गरीबी को खत्म करने में देर नहीं लग सकती भायो बहनो ये ताकत मेरे देश के युवा में है आज हमने गेस पाइपलाइन का भी लोकारपन किया बिजली के लिए एक सब्स्ट्रेशन का भी लोकारपन किया एक प्रोजेक्ट एक प्रकार से उर्जो के प्रोजेक्ट है एनर्जी के प्रोजेक्ट है ये प्रोजेक्ट भी आर्थिक बदलाव लाने में उर्जा का काम करते हैं भाईयो बहनो आपने देखा होगा ये उत्तर प्रदेश का अधिकार है ये उत्तर प्रदेश का गवरव है कि उत्तर प्रदेश ने देश को स्थीर सरकार देने में बहुत बड़ा योगदान दिया है तीस साल तक देश में स्थीर सरकार नहीं थी समझेोते से गाड़ी चल रही थी निलने नहीं होते थे पुरी देर एक को समालो तो दूसरा नाराज दूसरे को समालो तो तीसरा नाराज वो अपनों को समालने में लगे देश को समालने के लिए उनके पास समय नहीं था देश को समालने के लिए उनकी प्राइवरिटी नहीं भाईयो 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 आज दिलनी में आपने ऐसी सरकार बनाई है जो सरकार गरीबों को समर्पी थै पहले दिन से हमने जो जो योजना लाए हैं वो सारी योजनाएं इस देश के गाउं, गरीब, किसान, बलीत, पीडीत, शोसीत, वंचीत, माताए, बहने, युवा, उनी के जीवन में बढ़लाव लाने के लिए हमारी सभी योजनाएं केंद्री था, मैं हरान हूँ, एक तरफ हम देश को ब्रस्टा चार से मुक्त कराने की लडाई लड रहे हैं, हमारा एजन्डा है प्रस्टा चार बंद हो, हमारा एजन्डा है काला अधान बंद हो, लेकिन उनका एजन्डा है सउसद बंद हो, सउसद बंद हो, सउसद बंद हो, पूरा महिना सउसद चलने नहीं दी, एस सउसद क्यों चलने नहीं दी भाई, पार्लामेंट में चर्चा क्यों नहीं की राश्पती के कहने के बाद भी होहल्ला करते रहे, नारे बुलाते रहे ये इसलिए करते थे कि जिन मुद्दों पर सरकार चर्चा चाहती थी इससे वो भाग रहे थे दर रहे थे अब तक जिनों ने सरकारे चलाई है उनके लिए हिसाब देना जरा महंगा पड़ रहा था और इसलिए सवंसद मैं हो हला करो नारे बाजी करो स्पीकर महोदा उपर कागज के टुकड़े फैको यही काम करते रहे अरे मुंसी पालिटी में चुने हुए लोग भी ऐसा व्यहवार करने से पहले पचास बार सोचते हैं देश की सुनसद को उसकी गरिवा को अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए चोट पहुंचाने का प्रयास मेरे देश वाच्चों यह बाते सामान्य नहीं है गंबीर है देश वाच्चों को समझ रहा होगा संसद पहले भी रुकती थी संसद में पहले भी रुकावटे आती थी लेकिन तब रुकावटे आती थी क्योंकि विरोधी दल मिलकर के बेइमानों के खलाब लड़ाई लड़ना चाहते थे गोटालों को उजागर करना चाहते थे गोटाले बाजों को सजा मिले इसकी मांग कर रहे थे और इसलिए कभी कभी संसद में व्योधान आते थे पहली बार पहली बार देश में ऐसा हुआ कि बेइमानों की मदद करने के लिए कुछ लोग संसद में नारे बोल रहे थे सरकार, सरकार बेइमानों को ठिकाने लगाने में लगी थी विरोधी दल बेइमानों को बचाने के लिए एक जूट हो रहे देश, देश आज दो हिस्सों में बटा हुआ है एक तरफ मुठी भर वो नेता है जो काले धन को प्रस्टाचार को बेईमानी को बचाने पे लगे हुए है और दूसरी तरफ पूरा हिंदुस्तान है जो इमानदारी की रास्ते पर चलने के लिए कुछ भी सहने को तयार है भाईयो भेनो ये प्रस्टाचार ये काला धन काला मन काला करोबार यही है जिसने मद्यंबर का सोशन किया है और गरीबों के हक को छीना है भाईयो भेनो आज दिल्ली में ऐसी सरकार बैठी है जो गरीबों को हक दिलाना चाहती है जो मद्यंबर को सोशन से मुक्त कराना चाहती है जो देश पर इमानदारी के रास्ते पर आगे बढ़ना चाहती है और देश वासी जिस इमानदारी के लिए पहचाने जाते हैं उसको ले करके एक नई ताकत खड़ी करना चाहती है लेकिन भाईयों भहनों जिनको आदत बैमानी की पड़ी है जिनको आदत गलत काम करने की पड़ी है उनसे अब देश ज्यादा अपेक्षान नहीं कर सकता है और इसलिए मेरे प्यारे देश वातियों मेरे प्यारे भाईयों बहनों यह परिवर्तन की आख यह परिवर्तन की ललक पूरे उत्तर प्रदेश में परिवर्तन की आँदी क्यों आई है यहां के लोग गुन्डा गर्दी से तंग आ चुके हैं तंग आ चुके हैं हर कोई गुंडा गर्दी कर रहा है सरकार में बैठे लोग गुंडा गर्दी करने वालों को सह दे रहे हैं वायो तो सामान ने मानवी जाएगा कहा उसका मकान छिल ले उसकी जमीन छिल ले वो जाएगा कहा भायो भना जब तक लख्ठनों में सरकार नहीं बदलोगे ये गुंडा गर्दी करने वाले ठिकाने नहीं लगने वाले सामान मानवी को परिशान करने वाले लोग चुप बचने वाले नहीं है और इस तुनाव में भी ये गुंडा गिर्दी पालने वाले और गिंडा गिर्दी करने वाले बेखोप हो करके चुडाओं में अनाव सराथ सब कुछ करने पर तुले होंगे लेकिन इमानदारी के रास्ते पर चलने वाला हिंदुस्तान का नेक दिल इंसान उत्तर प्रदेश के भविष्य के लिए संकल्प बद्ध हो करके परिवर्तन ला करके रहने वाला है यह मैं साब देख रहा हूँ भाई क्यों बेनो मैं आज हमारे देश के चुनाव आयोक का भी अभिनिन्दन करता हूँ उन्होंने देश के राजरितिक दलों को भी काले धन से मुक्ति के लिए आवाहन किया बारतिये जंताँ पार्टी इसका स्वागत करती है भाई यो बेनो साउसट के सत्र के पहले आल पार्टी मिटिंग में सभी राजरितिक दलों के सभी वरिष्ट नेताओं के बीच मैंने उनके सामने आगर से कहा था कि देश इमांदारी चाहता है देश इमांदारी के रास्ते पर आगे बढ़ना चाहता है राजरितिक दल, राजनेता उनके प्रती जंता के दिल में अविश्वात भना पड़ा है लोग कंत्र में हम राजनेताओं की, राजनीतिक दलों की जिम्मेवारी हैं कि हम जंता को इमांदारी का बिस्मात दिलाएं और मैंने कहा था, कि इस बार संसद में हम खुल करके चर्चा करें दो विशों पर खुल करके चर्चा करें कि ये पॉलिटिकल पार्टिया राजनीतिक दल, उनको चंदा कैसे मिलना चाहिए ये चंदे का हिसाब किताब कैसे होना चाहिए देश की जनता के सामने ये चंदे के सबन में राजनीतिक दलों पे जो उंगलिया उठी करें क्या देश की जनता की छाक, आँच चाह कैनुकोल हम मिलकर के कोई रास्ता कशोड सकते हैं कर नहीं खोड सकतेaden के बाद मैंने औल पार्टी मिटिंग में कही थी और मैंने आगरा किया था कि सदन मैं इसकी चर्चा होनी चाहिए मैंने दूसरी बात कही थी जो हमारे देश के आदर्ड ये राठ परती जी ने भी अभी उसका उलेख किया आदर्ड ये प्रणव मखर जी ने कहा कि हमारे देश में लोग सभाव और विदान सभाओं के चुनाओ अलग अलग होते हैं उसके कारण देश पर बहुत बड़ा बोज पड़ता है काले धन के कारोबार को अवसर मिल जाता है क्यों ने देश में लोग सभाओं और विदान सभाओं के चुनाओ साथ साथ कराने का बातावरन क्यों ने बनाये जाए व्यवस्ता क्यों ने खड़ी की जाए आए दिन चुनाओं के कारण गाओं गाओं में तनाओं परदा हो जाता है सारी विकास की यात्रा रुख जाती है अगर पांच साल में एक बार चुना हो पांच साल सब सरकारे जो भी चुन करे आए वो काम करे मैंने सभी पार्टियों को कहा था उस पर भी चर्चा होनी चाहिए लेकिन सदन चलने नहीं दिया गया क्योंकि ये दोनों बाते ऐसी थी कि जिस से ये चर्चा में भाग लेना नहीं चाहते थी भाई ये बैनो मैं इलक्षन कमिशन से फिर से आगरा करता किस बात को आगे बढ़ाए देश के राज लितिक दलों पर दबाव पैदा करे सबसे मिल करके चर्चा करके करे और हमारी सरकार जो फैसला होगा जो जन्ता के हीत में होगा इमांदारी के पक्ष में होगा उसको तुरंत लागू करने के लिए प्रतिबत है ये मैं भिस्वाद दिलाना चाहता भायो भेना ब्रस्टा चार और काले धन के खिलाब लड़ाई हर प्रकार से हमें जीतनी है ब्रस्टा चार और काले धन से देश को मुक्त कराना है हमारे देश की बरबादी के मूल में यही बिमारी है जिसने गरीब को गरीब रहने के लिए मजबूर किया है और इसलिए भायो भेनो आवशक हैं कि हम इस लड़ाई में एक सिपाई बन करके देश के उजवल भविश्य के लिए काम करें भायो भेनो आठ नमेंबर को हमने नोट बंदी का निर्णे किया आप जानते हैं कैसे कैसे लोगों के पसीने छुट गए है जिन्होंने गरीबों का लूटा है वे आज परेशानिया जेल रहें रास्ते खोज रहें गरीबों के घर जाकर ये कतार लगा के खड़े हो कि मेरे पैसे हैं कुछ तुम रख लो बैंक में जमा कर दो ताकि मैं बच जाओं भायो भनो जब हजार की नोट थी तो सो की नोट को कोई पूछता नहीं था अब हजार और पांसो की चली गई तो सो वालों की ताकत बढ़ गई ताकत बढ़ गई तो वो भी जिन थे जब बड़े बड़े लोगों की पूछ होती थी छोटे लोगों को पूछता नहीं था अब छोटी नोट भी पूछी जाती है पूजी जाती है छोटे लोग भी पूछे जाते है पूजे जाते है यह बड़ावाया है भाई यो भनो कॉंग्रेस पार्टी 35 साल पहले जो कानून बनाया था पॉलिटिकल पार्टियों की हिसाब किताब के सबस्द में हमारी सरकार ने उसमें फुल स्टॉप कॉमा को भी हात नहीं लगाया है और कल मैंने देखा कॉंग्रेस के नित हमें बड़्राव करने के लिए उचल पड़े से मैं ज़ड़ा कॉंग्रेस वालों को याद कराना चाहता हूं कॉंगरेस पार्टी के लोग सीना तान करके मीडिया के सामने बोलते थे बेश शर्मी के साथ बोलते थे जब सिताराम केसरी कॉंग्रेस पार्टी के कोशाचक्ष हुआ करते थे पर्मेनन कोशाचक्ष थे और सिताराम केसरी कैसे कोशाचक्ष थे तो खुद कॉंग्रेस के लोग बोलते थे न खाता न वही जो केशरी कहे वो ही सही ये तो उनके हिसाब किताब के तरीके थे देश की जनता को कभी हिसाब न देना प्रश्चा चारपन पे तो पनप देना खुद के फाइदे में जो हो वो करते रहना इसी का परणाम है कि देश तबाह हो गया है भाई भाईयों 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 हम विकास की नई उचाईयों पर देश को ले जाना चाहिए आप मुझे बताईए आजाजी के सतर साल बाद उत्तर प्रदेश में इतनी सरकारे आके गई इतने सारे प्रधान मंत्री बने उत्तर प्रदेश से उसके बावजूद भी उत्तर प्रदेश में करीब करीब पन्रा सो सोला सो गाव ऐसे हैं जहां पर 21 सदी में भी बिजली का खंभा नहीं पहुचा बिजली का तार नहीं पहुचा बिजली का लट्टू नहीं लगा क्यों भाई मेरे उत्तर प्रदेश के उन पन्रा सो सोला सो गावों का क्या दोश हैं कि उनको अठारवी शताब्दी में जीने के लिए मजबूर किया गया क्या कारण है भाईयों बहनों मैंने लाल के लिए पर से आवहन किया था पुछले वर्स और मैंने कहा था एक हजार दिन में हिंदुस्तान के जो अठारा हजार गाव जिसमें उत्तर प्रदेश के पंद्रा सो सोला सो गाव हैं एक हजार दिन में मैं बिजली पहुँचा दूंगा भाईयों बहनों आज आज बड़े संतोष के साथ मेरे उत्तर प्रदेश के भाईयों बहनों को मैं कहना चाहता हूँ जो पंदरा सो सोला सो गाउं थे, उसमें अब सत्तर बहत्तर गाउं बाकी रहे हैं, बाकी गाउं में बिजली पहुंच गई, लोगों कने बिजली घरों में लेना शुरू कर दिया. भाईयों बहनों जो 70-72 गाउं बाकी रहे हैं उसमें भी 50 गाउं ऐसे हैं जहां कोई लोग ही नहीं रहते जिर्फ कागेज पर गाउं का नाम बचा है एक प्रकार से सिर्फ 20-22 गाउं बाकी हैं जिसका काम तेजी से चल रहा है अगर यहां की सरकार रुकावट न डाले तो वो काम भी बहुत तेजगती से पुरा कर देंगे यह मैं हिसाब आपको दे रहा हूँ भाई यो बहनो एक समय था गैस का कनेक्शन लेना हो गैस सिलिंडर लेना हो तो कितने पापड़ बेलने पड़ते थे यह माताए बेहने ने तो कभी सोचा भी नहीं था गरीब माबाय बेहनों ने कि कभी उनके घर में भी गैस सिलिंडर होगा और फटाग से खाना पका करके रोजी रोटी कमाने के लिए जा पाएंगे कभी सोचा तक नहीं हमने बिड़ा उठाया है तीन साल के भीतर-भीतर हिंदुस्तान के गरीब परिवारों में गैस का कनेक्शन देना, गैस का सिलेंडर पहुचाना और लकडी के चूले से सहथ बरबाद हो रही मा बहनों को बचाने का हमने बिड़ा उठाया है और आज अकेले उत्तर पुदेश में लाखों परिवारों में कोई प्रस्टाचार की शिकायत नहीं है, कोई भाई बती जयवाद की शिकायत नहीं है, कोई जाती बाद की शिकायत नहीं है, जिसका भी नाम गरीबी की रेखा के नीचे रेकौर्ड पर लिखा है 35 लाज से जादा लोगों के घरों में गैस का कनेक्शन पहुंच गया, गैस का चूला जलने लग गया, बच्चों को अच्छा खाना मिलना चुड़ू हो गया, भायो भनो, अगर काम करना चाहे, तो काम कैसे हो सकता है, इसका ये उदाहन आप दे सकते हैं, भायो भनो, ये उत मतरपदेश, कोई साल ऐसा नहीं जाता है, जबकि गन्ना किसान परिशान न होता हूँ, मिले समय पर चालू न होना, गन्ना किसानों को पैसा नहीं मिलना, मिले देर से चालू करने के कारण गन्ने का वेट कम होता है, मिलों वालों को मुनाफ़ होता है, पहली बार भायो भन समय पर मिले चालू हुई है और गन्ना किसानों के 2013-14-15 में जो बकाया राची 20-22,000 करोड थी उसको भुक्तान करने में हमारी सरकार ने सभलता पाई है भाईयो बैनो ये काम होता है और इसलिए हम देश के किसान को भी तांकत देना चाहते हैं सोईल हेल कर यूरिया का निम कोटिंग आप जानते हैं यूरिया का क्या उप्योग होता था मैं जड़ा दिल्ली वालों को कहना चाहता हूँ दिल्ली वाले बड़े चाओ से जो दूद पीते थे ने उनको पता भी नहीं चलता था कि सही में गाय या भैस का दूद कौन सा है और यूरिया से बना हुआ सिंथेटिक दूद कौन सा है पता तक नहीं चलता यूरिया का उपयोग खेत में किसानों को मिलने के बजाए देश के बरबाद करने पर तुले हुए मुठी पर लोग उसमें से सिंथेटिक दूद बना करके दिल्ली के लोगों तक पहुचा देते थे अब हमने यूरिया का निमकोटिंग कर दिया अब यूरिया का निमकोटिंग करने के कारए उसका सिरफ एकी उपयोग हो सकता है और वो जमीन में खेत में डालने के जिवाई कोई उपयोग नहीं हो सकता है बताइए मेरे भाईयों बहनों करोडों करोडों बच्छों की जिंदगी हमने बचाई की ने बचाई ने बचाई एक निरे ने नीम कोटिंग यूरिया का नीम कोटिंग सिंथेटिक दूद बनाने वालों के धंदों पर चोट पहुंचा दी और देश के करोडों बच्चे जिनको इस प्रकार का यूरिया से बना हुआ दूद पिलाने के लिए मजबूर किया जाता था उन बच्चों की जिनगी बचाने का काम एक निरे से हमने कर लिया है बाईयों कि इन नोट बंदी भी ऐसी है एक निरे से अच्छो अच्छों का खेल खताब हो चुका है कुछ लोगों को लगता था कि बैंक में पैसे डाल दिये तो सफेद हो जाएंगे यह गलती कर गए उनको पता नहीं था यह सरकार इमांदारी की सरकार है इमांदारी के लिए सरकार है इमांदारों के कारण यह सरकार है और इसलिए जो सरकार इमांदारों के कारण हो जो सरकार इमांदारी के लिए हो जो सरकार इमांदारों के लिए हो उस सरकार को कम मतां किये, कम मतां किये, फस गए, उनको लग रहा था, अब हमने टेकनोलोजी से ढूंड रहे हैं, कहां से रुपी आया, कब आया, वो आया था, वो कौन था, CCTV केमेरा में देखा जा रहा है, और आपने देखा होगा, दमा दम रुपी पकड़े जा रहे हैं कि पहले कभी ये द्रश्य देखा था, पहले कभी देखा था, ये लूटने वालों पर हाथ लगाने की किसी की ताकत थी, भाईयो भने, आज हिंदुस्तान के हर कौने में, जिनों ने देश के गरीबों के साथ खिलवार किया है, उनका हिसाब मैं चुकता कर रहा हूं, भाईय कितनी है, जो लोग इतनी ताकत रखते हैं, बैंक के अपसरों को भी खरीच सकते हैं, भाईयो भनो, वो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे देश वास्यों, ये लड़ाई, देश के इमानदारों की लड़ाई है, देश के गरीबों की लड़ाई है, और यह सरकार यह लड़ाई जीत करके रहने वाली है क्योंकि देश देश इमानदारी की लड़ाई जीतना चाहता है मेरे भाईयों बहनों, ये बात मैं भली भाती जानता हूँ, इतना बड़ा देश, इतनी बड़ी जनसंख्या, इतना बड़ा कारोबार नोटों का, और इतना बड़ा निर्णए, लोगों को क्या कुछ सहना पड़ा है, इसका मुझे पूरा अंदाज है। लेकिन मेरे देश समाचियों, आपने जो कस्त जेला है, वो अपने स्वार्थ के लिए नहीं जेला है। देश के स्वार्थ के लिए जेला है, देश की भलाई के लिए जेला है। और इसलिए भाईयों भनों, आपको कभी निराश होने का आउसर नहीं आएगा, क्योंकि इसके साथ इमान दारी है, पवित्रता है, प्रामानिकता है। भाईयों बैनों, मैने पहले दिन से कहा है, कि 50 दिन तक एक कठिनाई, भाती-भाती की कठिनाईया आती रहेगी, कभी कम दिखती होगी, कभी बड़ती दिखती होगी। पचास दिन तगे होने वाला है ये मैंने पहले दिन कहा था और पचास दिन के बाद ये कठिनाईयां बढ़ना बंद कर रहे दिगी बढ़ना ही पाएगी कठिनाईयां कम होने की शुरुवात हो जाएगी ये मैंने पहले दिन कहा था आज दुबारा कह रहा हूँ भाई योभनो जो लोग एटियम के उपर कतार लगा के खड़े रहते हैं जो लोग बैंक में पैसे लेने जाते हैं मैं जरा हमारे विरोजियों से कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ एक तरब वो कहते हैं कि लोगों का बैंक में खाता ही नहीं है खाता ही नहीं है दूसरी तरब कहते हैं कि लोग बैंक में पैसे लेने गरीब आदमी जाता है उसको पैसा नहीं मिलता है बही एक चीछ तो सच बताओ एक तरब कहते हो गरीब का खाता नहीं दूसरी तरब कहते हो गरीब पैसे लेने जाता है बिलता नहीं जनता को गुम्राह करने जूट को बोलते हो यह लोग जब मैं कहता हूँ डीजिटल ऑनलाइन लेस कैस नीड़ बेट कैश भाईयो बेहनो एक जमाना था बड़ा चांदी का रुपिया होता था तभी बाजार में चलता था बडलते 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 कागज की नोट तक रुपिया आ गया भाईयो बेहनो अब तो वक्त वो आया है कि हाथ लगाए बिना भी मोबाईल फोन से रुपियों का कारोबार किया जा सकता है आपकी मोबाईल फोन ही आपकी बैंक बन जाती है चाई पी करके मोबाईल फोन से पैसे दिये जा सकते है चाई पीने वाले से मोबाईल से पैसा लिया जा सकता है नोटों के बिना किया जा सकता है जब मैं ये बताता हू तो ये लोग क्या कहते हैं कर इस देश पे कहां यही लोग हर चुनाओं में यह बाशन देते थे कि राजिव गांधी प्रधान मंत्री थे वो हिंदुस्तान में कॉम्पुटर यूग लाए राजिव गांधी प्रधान मंत्री थे इस देश में मोबाईल फोन लाए राजिव गांधी प्रधान मंत्री थे इस देश के गरीव पर यहीं है के मोबाइल फोन को बैंक बना दो तो कहते हैं मोबाइल फोन ही कहां, घरीब के पाध मोबाइल है, कहां? इतना जूड बोलते हो आप력 है। भुएं दोल पिलते थे कि राजिव गांधी ने मोबाइल फोन दिया, अब मैं कहता हूं मोबाइल आप लो यही लोग डोल पिड़ते थे कि राजिव गांदी ने मुबाइल फोन दिया अम मैं कहता है मोबाइल फोन का बैंक मिलेगा तो कहते हैं मोबाइल फोन ऐगी आप इनको पहचालों एक कितना जूड़ बोलते हैं ये लोग गुम्राद कैसे करते हैं लोगों को भड़क कारोबार है और बारत सरकार ने देश के गरीबों के लिए एक बहुत अच्छी योजना बनाई हैं मैं यह योजना आपको बताता हूँ आप गर-गर पहुंचाओगे गर-गर पहुंचाओगे जोर से बताईए गर-गर पहुंचाओगे हर दुकानदार को पहुंचाओगे गाउं गाउं पहुंचाओगे पक्का पहुंचाओगे भारत सरकार ने यह ऑनलाइन पेमेंट के लिए इवालेट के लिए डिजिटल करंसी के लिए मोबाइल बैंक के लिए एक बहुत बड़ी योजना बनाई 25 डिसेंबर क्रिश्मस की गिप के रुपे इसकी शुरुवाद होने वाली है और योजना ये है कि 8 नमेंबर से अब तक 25 तारिक तक अगर आपने अपने डेविट कार से क्रेडिट कार से कोई खरीदी की होगी तो उसका एक विशिष्टन नमबर जनरेट होता है इन सारे नमबरों का 25 तारिक को ड्रॉण निकलेगा इनाम का ड्रॉण निकलेगा और 15,000 कम नहीं 15,000 लोग जिनका नमबर लगेगा उनके खाते में सरकार की तरब से 1000 रुपया जमा हो जाएगा ये कम हर दिन होने वाला है एक दिन नहीं हर दिन होने वाला है सो दिन तक चलने वाला है मतलब की हर दिन नए 15,000 लोग जिसको एक बार मिल जाएगा उसको दुबारा नहीं मिलेगा हर दिन 15,000 लोगों को एक-एक हजार उपिया उनके खाते में जाएगा सौ दिन में 15 लाख परिवारों में एक एक हजियार रुप्या पहुंच जाएगा दूसरा साथ दिन के बाद 30 दिसंबर को एक बड़ा ट्रो होगा जिसमें लाखों रुप्या के इनाम दिये जाएंगे और तीन महने के बाद 14 एप्रील दॉक्तर बाबा साथ आम बेड़ करकी जन्म जहिंती पर एक बंपड ड्रो होगा और आठ नमेंबर से लेकर के 14 एप्रील तक जिसने भी इस प्रकार से कारोबार में खरीद विक्री की होगी उनको करोडो करोडो रुप्यों का इनाम दिया जाएगा भाई ये तो हो गया ग्राहक के लिए लेकिन दुकानदार के लिए भी इनाम है जो दुकानदार ये मोबाइल फोन से माल बेचता है देविट कार्ट क्रेडिट कार्ट से माल बेचता है उसका भी अलग नमबर निकलेगा और उसका भी ड्रो होगा और हर सब्ता उसको हजारो रुप्यों के इनाम दिये जाएंगे ये हर सब्ता होता रहेगा व्यापारियों को भी इनाम मिलेगा ग्राहक को भी इनाम मिलेगा लेकिन ये इनाम बड़े लोगों के लिए नहीं है ये इनाम छोटे लोगों के लिए है जो पचास रुपिये से ज़्यादा खरीच करता है और जो तन तीन हजार रुपिये से कम खरीचता है उसी को इसका लाब मिलेगा तीन हजार से ज़्यादा कमा खर्च करने वाले को इनाम की जरुवत नहीं होती है ये गरीब के लिए है गरीब के लिए उसी प्रकार से दुकानदार जिसका साल भर का कारोबार दो करोड रुपिये से कम है उस दुकानदार को ही इनाम मिलेगा बड़े बड़े अर्बो उरुपियों के दुकानदारों को इसका लाब नहीं मिलेगा छोटे छोटे लोग दोबी होगा मोची होगा दरजी होगा दूद बेचने वाला होगा चाय बेचने वाला होगा कपड़े बेचने वाला होगा किराने बेचने वाला होगा बिस्किट बेचने वाला होगा लोग ये कोशिस करें का आपके गाउं में भी नाम आए आपके गाउं के लोग भी मोबाइल फोन से खर्च करने की आद़त डाले व्यापारी भी मोबाइल फोन से लेंदेन करना शुरू करें आप देखिए प्रस्टा चार और काले बाजारी करने वालों के दिल समात तो हो ज देश में काले धन की नौबत नहीं आएगी फिर से इस देश में ब्रस्टा चार के खेल नहीं हो पाएंगे ये काम हम सब को मिल करके करना है भाई यो बेनो कि मैं आज इस कानपूर की धर्ती से देश सबास्यों को रुदय से अभिनंदर करना चाहता हूँ ये लड़ाई जीतन हम इसलिए रहे है क्योंकि देश के करोडो करोडो लोकों ने आशिरवाद दिये है इमानदारी की लड़ाई आगे इसलिए बढ़ रही है कि करोडो करोडो गरीब देश सबास्यों ने मद्यमबर्गिये लोकों ने इमानदार लोगों ने देश के लिए कस्ट जेला है गंटों तक कतार में खड़े रहे लोगों ने आकर के उनको उक्साने की कोशिश की, राजनेताओं ने भड़काने की कोशिश की, बाती बाती की बाते चलाई गई, लेकिन कश्मीर से कन्याकुमारी अटक से कटक, पूरा हिंदुस्तान इमानदारी के साथ खड़ा रहा, इससे बड़ा किसी देश का सौभाग् भाईयो बहनों, मैं मिडिया के मित्रों से भी आगर करता हूँ, मैं पत्रकारी ता जगत से भी आगर करता हूँ, मैं इंटलेक्टुल वर्ड से भी आगर करता हूँ, लिखने पढ़ने की ताकत वालों से भी आगर करता हूँ, आप दुनिया को बताओ, आप दुनिया को ब कई लोग ऐसे हैं जिनको स्कूल कॉलेज जाने का सौभागे नहीं मिला हैं असिक्षा है गरीबी है उसके बावजुद भी सबासो करोड का देश इमांदारी की लड़ाई के लिए कस्त्र जेलने के लिए तैयार हुआ है यह दुनिया के लिए बहुत बड़ी खबर है बहुत हमें कहीं यह संभव नहीं हो सकता जो मेरे देश वाच्यों ने करके दिखाया है उनके जितने गीदगाए उतना कम है उनके जितने गुनगान करे उतना कम है दुनिया को बारत की ताकत का परिचा कराए उतना कम है और इसलिए मैं बुद्धी जीवियों से कहना चाहता हूं कि बारत के गरीब ने बारत के अंपड़ व्यक्ति ने बारत के इमामदार व्यक्ति ने जो ताकत दिखाई है उससे जराद दुनिया को परीचे करवाईए ये मेरे देश की ताकत है इसी ताकत से देश आगे बढ़ने वाला है भाईयों भेलो जब अच्छा करते हैं तो तप करना पड़ता है तप अच्छा करनी पड़ती है और तप जेलना भी पड़ता है मेरे देश वासियों ने अद्बूत कमाल की है भाईयों अद्बूत कमाल की इतियास इतियास इस घटना को इसलिए याद रही करेगा कि कौन प्रधान मंत्री था और किस ने निनने किया था इतियास इस घटना को इस रुप में देखेगा कि सबासो करोर का देश इमांदारी के लिए कैसे खड़ा हो गया था यह इतियास दर्जित करने वाला इस लड़ाई का विजय किसी प्रदान मंत्री का नहीं है इस लड़ाई का विजय किसी दल का नहीं है इस लड़ाई का विजय किसी सरकार का नहीं है ये लड़ाई का विजय इमांदार देश बाठियों का विजय है इमांदारी का विजय है इमांदारी पर देश को आगे ले стало की लठाई का विजय है और इसलिए बेरे पैरे भाईयों बेनों आपने जो असिरवात दिया है आपने जो असिरवात दिया है इसको मैं शत्र्षत शत्र नमान करता हूं मुझे फिर एक बाइ करें मुझे बताये हाथ जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, काला धन मिटना चाहिए कि नहीं मिटना चाहिए, काला धन के कुबेरों को सजा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, देश का सुद्धी करण होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, आप मुझे दोनों हाथ उपर करके आशिरवाद दीजि आप मुझे असिरवाद दीजिए आपी की ताकत के बदॉलत ये देश जितने वाला है ये देश इमानदारी के रास्ते पर चलने वाला है भायों बहनों आओ आओ हम मिल करके आगे बढ़े और जो सपना ले करके निकले है उस सपने को पूरा करके रहे बहुत बहुत धन्यव मैं आपका बहुत बहुत अभारी हूँ